ओम शांती एक मार्ज दोखजार चौवीस मीठे प्यारे बाबा के आज के मधुर महावाक्य। आज की मुली के कुछ फिशेश पॉइंट्स। आज बाबा हमें समझाते की हम बच्चों को सदा इस नशे में रहना है की हम ब्रह्मा मुखवंचाबली ब्रामन हैं। हमें ज्यान रतनों से अपनी जोली भर बहुतों का कल्यान करना हैं। बहुत बहुत मीठा बनना हैं। हर कर्म में बाबा को किसी ना किसी संबंध से अपने साथ रखना है। तो चलिए सुनते हैं आज की बाबा की मीठी प्यारी मुढली ओम शान्ती। बाबा के दे मीठे बच्चे अविनाशी ज्यान रतन तुम्हें राव यानी राजा बनाते हैं। ये बेहत का स्कूल है। तुम्हें पढ़ना और पढ़ाना है। ज्यान रतनों से जोली भड़नी है। प्रश्न कौन से बच्चे सभी को प्यारे लगते हैं। उच बद के लिए किस पुरुशार्थ की जरूरत है। उत्तर जो बच्चे अपनी जोली भरकर बहुतों को दान करते हैं। वे सभी को प्यारे लगते हैं। उच बद के लिए बहुतों की आशीरवाद चाहिए। इसमें धन की बात नहीं। लेकिन ज्यान धन से अनेकों का कल्यान करते रहो। खुश मिजाज और योगी बच्चे ही बाप का नाम निकालते हैं। ओम शांती। रुखानी बाप बैठ रुखानी बच्चों को समझाते हैं। बच्चे चानते हैं हमको अब वापिस जाना है। आगे बिलकुल नहीं चानते थे। बाप बच्चों को समझाते हैं। इनका समझाना भी ड्रामा अनुसार अब राइट देखने में आता है। और कोई समझा न सके। अब हमको वापिस जाना है। अब अवित्र कोई वापिस जाना सके। ये ज्ञान भी इस समय ही मिलता है। और एक बाप ही देते हैं। पहले तो ये याद करना है कि हमको वापिस जाना है, बाबा को भुलाते हैं, मालुम कुछ भी नहीं था, अचानक जब समय आया, तो बाबा आ गया, अब नई-नई बातें समझाते रहते हैं, बच्चे चानते हैं, अब हमको वापिस जाना है, इसलिए अब पतित से पावन होना है, नहीं तो सजा कानी पड़ेगी और पद भी भ्रश्ट हो जाएगा, इतना फर्क है जैसे यहां राओ और रंग, वैसे वहां राओ और रंग बनते हैं, सारा मदार पुरुशार्थ पर है, अब बाब कहते हैं, तुम खुद ही पतिस थे, तब तो पुकारते हैं, यह भी अब तुमको समझाते हैं, अज्यान काल में ये बुद्धी में नहीं रहता, बाब कहते हैं, आत्मा जो तमो प्रधान बनी है, उसको सतो प्रधान बनना है, अब सतो प्रधान कैसे बने, यह भी सीड़ी पर समझाया है, इनके साथ दैवी भी धारन करने हैं. यह है बेहत का स्कूल. स्कूल में रिजिस्टर रखते हैं. गुट, बेटर, बेस्ट का. जो सर्विसिबल बच्चे हैं, वे बहुत मीठे हैं. उनका रिजिस्टर अच्छा है. अगर रिजिस्टर अच्छा नहीं हैं, तो वे उचलते नहीं हैं. सारा मदा पढ़ाई, योग और देवी गुनों पर। बच्चे जानते हैं, बेहत का पाप हमको पढ़ाते हैं। पहले हम शुद्रवर्ण के थे, अब ब्रामन वर्ण के हैं। प्रजा पिता ब्रह्मा के बच्चे हम ब्रह्मन हैं। ये तो बहुतों को भूल जाता है। जबकि तुम ब ये भी नशा चड़े। भूल जाते तो ये नशा नहीं चड़ता है। कि हम ब्रामन कुल के हैं, फिर देवता कुल के बनेंगे। ब्रामन कुल किसने बनाया। ब्रह्मा द्वारा मैं तुमको ब्रामन कुल में ले आता हूं। ब्रामनों की ये धनिस्टी नहीं हैं। छोट सा कुल है अपने को अब ब्राममन समझेंगे तो देवता भी बनेंगे अपने धंदे में लग जाने से सब कुछ भूल जाते हैं ब्रामन पन भी भूल जाता है धंदे से फारिक हुए फिर पुरुशाद करना चाहिए कोई को धंदे में जास्ती ध्यान देना पड़ता है काम पुरा हुआ, फिर अपनी बात, याद में बैठ जाओ, तुम्हारे पास बैज बहुत अच्छा है, इसमें लक्ष्मी नारायन का चित्र भी है, त्रीमूर्ती भी है, बाबा हमें ऐसा बनाते हैं, बस यही मनमनाभव है, कोई को आदत पढ़ जाती है, कोई को नहीं पढ़ती है, भक्ती तो अब पूरी हुई, अब बाब को याद करना है, अब बेहत का बाब, तुमको बेहत का वर्सा देते हैं, तो खुशी होती है, किसको अच्छी लगन लग जाती है, किसको बहुत कम, है बहुत सहच, गीता के आदी और अंत में अक्षर है, मनमनाभव, यह वो ही गीता एपिसोड है, सिर्फ श्री कृष्ण का नाम डाल दिया है, भक्ती मार्ग में जो भी तृष्टांत आदी हैं, फैसक इस समय के हैं, भक्ती मार्ग में कोई ऐसे नहीं कहेंगे, कि देह का भान भी छोड़ो, अपने को आत्मा समझो, यहां तुमको ये शिक्षा बाप आते ही देते हैं, यह निश्च है, दीवी देपता धर्म की स्थापना हमारे द्वारा हो रही है, राजधानी भी स्थापन हो रही है, इसमें लड़ाई आदी की बात नहीं है, बाप, अब तुम्हें पवित्रता सिखाते हैं, वे भी आधा कल्ब कायम रहेगी, वहां स्थापन राज्ये ही नहीं, विकारों पर तुम अब जीत पा रहे हो, यह तुम जानते हो कि हमने हू बहू कल्ब पहले जैसे राजधानी स्थापन की थी, वैसे अब कर रहे हैं, हमारे लिए यह पुरानी दुनिया खत्म होने वाली है, ट्रामा का चक्र फिरता रहता है, वहाँ सोना ही सोना होगा, जो था वे फिर होगा, इसमें मूझने की बात नहीं है, माया मचंदर का खेल दिखाते हैं, ध्यान में सोने की इंटे देखा, तुम भी पैकुंट में सोने के महल देखते हो, वहां की चीजें तुम यहां नहीं ला सकते हो, यह है साक्शातकार, भक्ती में तुम इन बातों को नहीं चानते थे, अब बाप कहते हैं मैं आया हूं तुमको ले जाने के लिए, तुम्हारे बिगल बे-ारामी होती है, जब समय आता है तो हम को बे-ारामी हो जाती है, बस जाउं। बच्चे बहुत दुखी हैं, पुकारते हैं, तरस पड़ता है, बस जाओं। ड्रामा में जब समय होता है, तब खयाल होता है, बस जाओं। नाटक दिखाते हैं विश्नु अफ्तरन, लेकिन विश्नु अफ्तरन तो होता ही नहीं। दिन प्रति दिन मनुश्यों की बुद्धी खत्म होती जाती है, कुछ समझ में नहीं आता, आत्मा पतित बन पड़ी है। अब बाप कहते हैं, बच्चे पावन बनो तो राम राज्य हो, राम को जानते नहीं। शिव की पूजा जो की जाती है, उनको राम नहीं कहेंगे। शिव बाबा कहना शोबता है, भक्ती में कोई रस नहीं। तुमको अब रस आता है। बाप खुद कहते हैं, मीठे बच्चे मैं तुमको ले जाने आया हूँ। फिर तुम्हारी आत्मा वहां से आपे ही सुखधाम चली जाएगी, वहां तुम्हारा साथी नहीं बनूगा। अपनी अवस्था अनुसार तुम्हारी आत्मा जाकर दूसरे शरीर में गर्व में प्रवेश करेगी। दिखाते हैं सागर में पीपल के पत्ते पर श्री कृष्ण आया, सागर की तो बात ही नहीं, गर्भ में बड़े आराम से रहते हैं, बाबा कहते हैं मैं गर्भ में नहीं चाता हूं, मैं तो प्रवेश करता हूं, मैं बच्चा नहीं बनता, मेरे बदले श्री कृष्ण को बच समझ दिल बहलाते हैं, समझते हैं, शी कृष्टन ने ज्यान दिया, इसलिए उनको बहुत प्यार करते हैं, मैं सभी को साथ ले जाता हूं, फिर तुमको भेज देता हूं, फिर मेरा पाठ पूरा, आधा कल कोई पाठ नहीं, फिर भक्ती मार्क में पाठ शुरू होता है, ये भी ड्रामा बना हुआ है, अब बच्चों को ज्यान समझना और समझाना तो सहच है, दूसरे को सुनाएंगे तो खुशी होगी, और पद भी उन्च पाएंगे, यहां बैट सुनते तो अच्छा लगता है, बाहर जाने से भूल जाते हैं, जैसे जेल बर्ड होते हैं, कोई शरारत हरकत करके जेल में जाते ही रहते हैं, तुम्हारा भी ऐसा हाल होता है, गर्भ में अन्जाम करके फिर वहां की वहां रही, यह सब बातें बनाई हैं, तो मनिश्य कुछ पाप कर्म न करें, आत्मा संसकार अपने साथ ले जाती है, तो कोई छोटे पंद से पंडित ब समझते हैं, आत्मा निरलेप है, परन्तु आत्मा निरलेप नहीं, अच्छे वह बुरे संसकार आत्मा ही ले जाती है, तब ही कर्मों का भोग होता है, अभी तुम पवित्र संसकार ले जाते हो, तुम पढ़कर फिर बद पाते हो, बाबा तो सारी आत्माओं के जुंड को वापस ले जाते हैं, बाकी थोड़े रहते हैं, वे पिछाडी में आते रहते हैं, रहते भी वही हैं, जिनको पिछाडी में आना है, माला है ना, नंबर वार बनते जाते हैं, बाकी जो बनेंगे, वे स्वर्ग में भी पिछाडी में आएंगे, बाबा कितना अच्छा समझाते हैं कोई को धारना होती है, कोई को नहीं अवस्था ऐसी है तो पद भी ऐसा ही मिल जाता है तुम बच्चों को रहम दिल, कल्यान कारी बनना है ड्रामा ही ऐसा बना हुआ है दोश किसको नहीं दे सकते कल्प पहले जितनी पढ़ाई की होगी उतनी ही होगी, जास्ती होगी नहीं, कितना भी पुरुशार्थ करावें, कोई फर्क नहीं पड़ेगा, फर्क तब पड़े जब किसको सुनाएं, नंबरवार तो हैं ही, कहां राओ, कहां रंक, ये अविनाशी ज्यान रत्म, राओ या नहीं करते, तो रंक बन जाते हैं, ये बेहत का स्कूल है, इसमें फर्स्ट, सेकिंड, थर्ड है, भक्ती में पढ़ाई की बात नहीं, वहां है उतरने की बात, शोबनिक बहुत है, जांज बजाते, स्तुती करते, यहां तो शांत में रहना है, भजन आधी कुछ नहीं, का अपना अपना पाठ है, कोई गिरता, कोई चड़ता, कोई की तकदीर अच्छी, कोई की कम, तद्बीर तो बाबा एक रस कराते हैं, पढ़ाई भी एक रस है, तो टीचर भी एक है, बाकी सब हैं मास्टर्स, कोई बड़ा आदमी कहे, फुर्सत नहीं, बोलो, घर में आकर पढ़ाएं, क्योंकि उन्हों को तो अपना अहंकार रहता है, एक को हाथ करने से औरों पर भी असर पढ़ता है, अगर वे भी किसको कहें, कि ये ज्यान अच्छा है, तो कहेंगे, इन्हें भी ब्रह्मा कुमारियों का संग लग गया, इसलिए सिर्फ अच्छा कह देते हैं, बच्चों में योग की पावर अच्छी चाहिए, जान तलवार में योग का जोहर चाहिए, खुश मिजाज और योगी होगा, तो नाम निकालेंगे, नंबर वारतों हैं, राजधानी बननी हैं, बाप कहते हैं, धारना तो बहुत सहच है, बाबा को जितना याद करेंगे, उतना लव रहेगा, कशिश होगी, सुई साफ है, तो चुबबक तरफ खींचती है, पट होगी, तो खींचे की नहीं, ये भी ऐसे है, तुम साफ हो जाते हो, तो पहले नंबर में चले जाते हो, बाप की याद से पट निकलेगी, गायन है, बलिहारी गुरु आपकी, इसलि कराने वाला गुरु मनिश्य है, तुमने सगाई शिव के साथ की है, ना की ब्रह्मा से, तो याद भी शिव को ही करना है, दलाल के चित्र की जरूरत नहीं, सगाई पकी हो गई, फिर एक दो को याद करते रहते हैं, तो इनको भी दलाली मिल जाती है, सगाई का भी मिलता है दूसरा फिर इनमें प्रवेश करते हैं, लोन लेते हैं, तो ये भी कशिश करते हैं. तब बच्चों को भी समझाते हैं कि जितना तुम बहुतों का कल्यान करेंगे, उतना तुमको उजूरा मिलेगा. यहे हैं ज्यान की बातें, दूसरों को ज्यान देते रहो, तो आशिरवाद मिल जाती है, पैसे की दरकार नहीं, मम्मा के पास भल धन नहीं था, परन्तु बहुतों का कल्यान किया, ड्रामा में हर एक का पाठ है, कोई धनवान धन देते हैं, म्यूजियम बनाते हैं, तो बहु की आशिरवाद मिल जाती है, अच्छा, साहुकार का पद मिल जाता है, साहुकार के पास तासियां बहुत होती है, प्रजा में साहुकारों के पास बहुत धन होता है, फिर उनसे लोन लेते हैं, साहुकार बनना भी अच्छा है, वे भी गरीब ही साहुकार बनते हैं, बाकी स आउकारों में हिम्मत कहां, इस ब्रह्मा ने फर्ट से सब कुछ दे दिया, कहते हैं हाथ जिनका ऐसे, यानि देने वाला, बाबा ने प्रवेश किया, तो सब कुछ छुड़ा दिया, कराची में तुम कैसे रहे हुए थे, बड़े बड़े मकान, मोटरें, बस आदी सब कुछ अब बाब कैते हैं, आत्म अभिमानी बनो, कितना नशाद चड़ना चाहिए, भगवान हमको पढ़ाते हैं, बाब तुमको अथा खजाने देते हैं, तुम धारना नहीं करते हो, लेने का दम नहीं, श्रीमत पर नहीं चलते हो, बाब कहते हैं बच्चे अपनी जोली भर लो वे लोग शंकर के आगे जाकर कहते हैं जोली भर दो बाबा यहां पोतों की जोली भरते हैं बाहर जाने से खाली हो जाती है बाब कहते हैं तुमको बहुत भारी खजाना देता हूं ज्यान रत्नों से जोली भर भर कर देता हूँ, फिर भी नंबर वार हैं जो अपनी जोली भरते हैं, वे फिर दान भी करते हैं, सब को प्यारे भी लगते हैं, होगा नहीं तो देंगे क्या? तुम्हें 84 के चक्र को अच्छी तरह समझना और समझाना है, बाकी मेनत है योग की, अब तुम युद्ध के मैदान पर हो, माया पर जीत पाने के लिए लड़ते हो, ना पास हुए तुम चंद्रवंशी में चले जाएंगे, ये समझ की बात है, बच्चों को बहुत खुशी ह होनी चाहिए, बाबा, आप कितना वर्षा देते हो, उठते पैटते, सारा दिन ये बुद्धी में रहे, तब धारना हो सके, योग है, मुख्य, योग से ही तुम विश्व को पवित्र बनाते हो, नौलिज अनुसार तुम राज्य करते हो, ये पैसे आदी तो मिट्टी में मिल जाने वाले हैं, बाकी ये अविनाशी का माई तो सब साथ चलेगी, जो सेंसिबल होंगे, वे कहेंगे, हम बाबा से पूरा ही वर्षा लेंगे, तकदीर में नहीं, तो पाई पैसे का पद पाएंगे, अच्छा, मीठे मीठे, सिकिलदे बच्चों प्रती, मात पिता, ब रुहानी बाब की रुहानी बच्चों को नमस्ते, हम रुहानी बच्चों की रुहानी बाब दादा को दिर्व चान सिक्वा प्रेम से नमस्ते, नमस्ते, नमस्ते जी, गुद मॉर्निंग बाबा, शुक्रिय बाबा, धार्ना के लिए मुख्यसार, पहला पोइंट, अपनी पढ़ाई और दैवी गुनों का रिजिस्टर ठीक रखना है बहुत बहुत मीठा बनना है हम ब्रह्मा मुखवन्चावली ब्राम्मन है इस नशे में रहना है दूसरा पॉइंट सर्व का प्यार वा आशिरवाद प्राप्त करने के लिए ज्यान रतनों से अपनी जोली बरकर दान करना है बहुतों के कल्यान के निमित बनना है वर्दान हर कर्म में बाप के साथ भिन भिन संबद्दों से स्मृती स्वरूप बनने वाले श्रिष्ट भाग्यवान भव सारे तिन के हर कर्म में कभी भगवान के सखा वा सकी रूप को कभी जीवन साथी रूप को कभी मुरब्बी बच्चे के रूप को जब कभी दिल शिकस्त होते हो तो सर्वशक्तिवान स्वरूप से मास्टर सर्वशक्तिवान के स्मृती स्वरूप को इमर्ज करो तो दिल खुश हो जाएंगे और बाप के साथ का स्वतर अनुभव करेंगे फिर ये ब्रामन जीवन सदा अमूल्य, श्रेष्ट, भाग्यवान अनुभव होती रहेगी स्लोगन ब्रह्मा बाप समान बनना अर्थाथ संपूरंता की मन्जिल पर पहुंचना ओ श्यंटी